नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, खून की कमी को कैसे हम पूरा करें शरीर में, यह है आज का हमारा टॉपिक। सबसे पहले तो जानते हैं कि क्यों होती है हमारे शरीर में खून की कमी। जब हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होगी तो ब्लड की कमी होगी, जिसे कि हम एनीमिया बोलते हैं। आयरन की कमी होती है तो शरीर में हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से फेफड़ों से हवा लेकर के मिलती है, तब हमारे शरीर में सही ढंग से ब्लड बन पाता है। ये नहीं हो पाती है क्रिया पूर्ण रूप से तो हमारे शरीर में ब्लड की कमी होती है, जिसे कि एनीमिया बोलते हैं। अब हम जानते हैं सबसे पहले कि इसके कारण क्या-क्या हैं, शरीर में क्यों ब्लड की कमी होती है। सबसे पहले तो पोषक तत्वों की अगर शरीर में कमी है तो हो सकती है एनीमिया। इसके अलावा आयरन की कमी से, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, फॉलिक एसिड की कमी से, स्मोकिंग से, एजिंग से, ब्लेंडिंग, ये सात वो कारण हैं जिनकी वजह से हमारे शरीर में ब्लड बनना रुक सकता है या रुक जाता है, जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। खून की अगर कमी होगी शरीर में तो आइए जानते हैं कि उसके लक्षण क्या-क्या होते हैं, कैसे हम जानेंगे कि ब्लड की कमी होने लगी है। अगर आपको जल्दी थकान होने लग जाती है, त्वचा फीकी पड़ने लगे यानी कि पीली दिखने लगे, आंखों के नीचे काले घेरे होने लगे, सीने और सिर में दर्द होने लगे, तलवे और हथेलियों का ठंडा पड़ जाना, शरीर में तापमान की कमी होना, चक्कर और उल्टी आना, घबराहट होना, पीरियड्स के दौरान अधिक दर्द होना, सांस फूलना, धड़कनें तेज होना, अक्सर टांगे हिलाने की आदत, बालों का अधिक झड़ना, ये ऐसे लक्षण हैं जो बताते हैं कि आपके शरीर में ब्लड की मात्रा कम होने लग गई है। अब जान लेते हैं हम इसके लिए निदान क्या-क्या है, किन चीज़ों से इसकी आपूर्ति हम अपने शरीर में कर सकते हैं। सबसे पहले अनार। एक अनार हमें 100 बीमारियों से लड़ने की क्षमता देता है। अनार iron, calcium, sodium, magnesium, potassium और विटामिन से भरपूर होता है। अनार शरीर में खून की कमी को बेहद जल्दी पूरा करता है, यानी कि तीव्रता के साथ पूरा करता है ये शरीर में ब्लड की आवश्यकता को। इसके बाद है चुकंदर। चुकंदर शरीर में खून की मात्रा बढ़ाने का रामबाण इलाज है। चुकंदर का जूस लगातार पीने से खून साफ रहता है और शरीर में खून की कमी भी नहीं होती है। चुकंदर में आयरन के तत्व अधिक मात्रा में होते हैं, जिससे नया खून जल्दी बनने लग जाता है। इसके बाद नंबर आता है केले का। जी हाँ, केले में मौजूद प्रोटीन, आयरन और खनिज शरीर में खून को बढ़ाते हैं। इसके अलावा गाजर, लगातार गाजर का जूस पीने या गाजर खाने से शरीर में खून की कमी को पूरा किया जा सकता है, इसलिए गाजर का सेवन जरूर करें। इसके अलावा अमरूद, पका हुआ अमरूद खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होती है और जब शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होगी तो आपके शरीर में ब्लड आवश्यक मात्रा में जरूर बनेगा। इसके बाद सेब।
अगर आप एनीमिया से ग्रसित हैं तो सेब खाना लाभकारी रहेगा। सेब खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ती है, जिससे कि आपके शरीर में ब्लड संतुलित रहता है। इसके अलावा अंगूर अंगूर में विटामिन, पोटेशियम, कैल्शियम और आयरन भरपूर मात्रा में होता है। अंगूर में ज़्यादा आयरन होने से यह शरीर में हीमोग्लोबिन बढ़ाने में सहायक है। अंगूर हमारी त्वचा के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके अलावा संतरा संतरा विटामिन सी के अलावा फास्फोरस, कैल्शियम और प्रोटीन का बेहतर स्रोत है। संतरा खाने से शरीर में न केवल खून बढ़ता है बल्कि खून साफ भी रहता है। टमाटर टमाटर सब्जी ही नहीं है बल्कि एक पौष्टिक और गुणकारी फल है। टमाटर में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन सी होता है। टमाटर का सूप या टमाटर खाने से शरीर में खून की मात्रा बढ़ती है, इसीलिए आपके शरीर में आपूर्ति हो जाती है ब्लड की। इसके अलावा हरी सब्जियां और सलाद, शरीर में आयरन की कमी दूर करने के लिए पालक, सरसों, मेथी, धनिया, पुदीना, बथुआ, ब्रोकली, गोभी, बीन्स, खीरा, ये सारी चीज़ें खूब खाएं। शरीर में हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियां भोजन में शामिल करें। पालक के पत्तों में सबसे अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है, जिसकी वजह से आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। इसके अलावा गुड़ भी एक अच्छा विकल्प है। गुड़ एक प्राकृतिक खनिज है जो आयरन का प्रमुख स्रोत है। यह विटामिन से भरपूर होता है। गुड़ शरीर में हीमोग्लोबिन बढ़ाने में मदद करता है। लगातार गुड़ खाने से पेट की समस्याओं से भी निजात पाई जा सकती है, तो इसलिए आप गुड़ का सेवन भी अवश्य करें। इसके अलावा शरीर में आयरन और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को पूरा करने के लिए आप दूध का सेवन भी कर सकते हैं। दूध के सेवन से भी ये आपके शरीर में आपूर्ति हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर इस प्रकार से अगर आप अपने डाइट को प्लान कर लेते हैं, यानी कि उचित मात्रा में सभी चीज़ों का सेवन करते हैं खाद्य पदार्थों में अपने मिक्स करके, तो आप देखेंगे कि आपके शरीर से ब्लड की कमी जो है वो 10 दिनों में ही पूरी हो जाएगी। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।